बच्चा वार्ड में गए तो बच्चा वार्ड कह रहा है कि ऊपर जाइए, ऊपर जा रहे हैं तो कह रहा है कि इमरजेंसी वार्ड में जाइए, इमरजेंसी वार्ड में जा रहे हैं तो कह रहा है कि नहीं बच्चा वार्ड में जाइए। इसी करते करते दिन भर जो है सो
संभवतः मदद जहां तक होगा अपने पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास की ओर से मदद करेंगे आप लोगों को।
कभी बोलते थे कि बेड नहीं है तो कभी बोलते थे डॉक्टर साहब कि कोई फ़ायदा नहीं है इलाज करने से कि छः महीना बाद इसी तरह डेट कर जाएगा कि कितनों पैसे लगा लो डेट कर जाएगा।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। बिहार में स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर लगातार सवाल उठते हैं। ऐसे में बिहार के स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर कोरोना काल में जो मामला सामने आया आपने देखा था। अब एक बार फिर से कई मामले निकलकर सामने आते हैं, चाहे बच्चे की गंभीर बीमारी हो या वयस्क को लेकर कोई बीमारी हो। ऐसा ही एक मामला हमारे सामने आया है जिसमें एक बच्चा है हिमांशु कुमार, जिसको ब्रेन ट्यूमर है। पटना में उसे जितने भी सरकारी अस्पताल हैं रेफ़र कर दे रहे हैं। उनका कहना है कि आप आईजीएमएस चले जाइए, वहाँ से फिर रेफ़र किया जाता है पीएमसीएच चले जाइए। ये मामला है पटना का ही और हमारे साथ उनके पिता मौजूद हैं। क्या नाम हुआ आपका?
शैलेश कुमार मेरा नाम हुआ।
शैलेश कुमार।
जी।
एक बात बताइए, पहली बार जब बच्चे को आपने एडमिट कराया था तो कहाँ पे एडमिट कराया था?
पहली बार हाजीपुर में एडमिट कराए थे, वहाँ पर पंद्रह दिन ले इलाज चला। उसके बाद में दो बजे रात को वहाँ से रेफ़र कर दिए डॉक्टर राजेश कुमार।
जी जी।
और दो बजे रात को रेफ़र कर दिए तो यहाँ चाइल्ड हॉस्पिटल केदवाईपुर है वीरेंद्र कुमार सिंह, उसमें छः दिन जो है सो कि आईसीयू में रखें।
जी।
उसके बाद वहीं पर ही सीटी स्कैन हुआ तो पता चला कि ब्रेन सिटी ब्रेन ट्यूमर है, तो वो यहाँ से रेफ़र कर दिए, कहे कि एम्स में ले जाइए।
जी।
एम्स में ले गए तो वहाँ पर ही जो है सो कि देखे उखे तीन चार दिन गए वहाँ पर ही। कभी बोलते थे कि बेड नहीं है तो कभी बोलते थे डॉक्टर साहब कि कोई फ़ायदा नहीं है इलाज करने से कि छः महीना बाद इसी तरह डेट कर जाएगा कि कितनों पैसे लगा लो डेट कर जाएगा। तो अब मान लिए कि बच्चा ज़िंदा है तो उसको कैसे छोड़ दिया जाए। फिर वहाँ पर ही दौड़ते दौड़ते फिर वो भी रेफ़र कर दिए कि पीएमसीएच ले जाइए या एनएमसीएच ले जाइए या आईजीएमएस ले जाइए। तो फिर पीएमसीएच गए तो वो फिर इसी तरह का रिपोर्ट सब देख करके वो भी रेफ़र कर दिए कि ना हम भर्ती नहीं लेंगे बच्चा को, कि हमारे यहाँ व्यवस्था उपलब्ध नहीं है।
जी।
तो फिर आईजीएमएस गए तो उस दिन भी आईजीएमएस में भी बच्चा वार्ड में गए तो बच्चा वार्ड कह रहा है कि ऊपर जाइए, ऊपर जा रहे हैं तो कह रहा है कि इमरजेंसी वार्ड में जाइए, इमरजेंसी वार्ड में जा रहे हैं तो कह रहा है कि नहीं बच्चा वार्ड में जाइए। इसी करते करते दिन भर जो है सो कि उस दिन भी
क्या दिन आईजीएमएस पे क्या दिन लग गया इसी करते?
तीन चार दिन घूमे हैं सर। फिर नंबर सीरियल लगाए हैं, ऑनलाइन किए हैं, तब फिर जो है सो कि कल गए थे तो उसमें भी बोल रहे हैं कि यहाँ पर भर्ती नहीं, यहाँ पर इलाज नहीं होगा कि एम्स दिल्ली एम्स ले जाइए इसको।
जी।
कि
क्या बोले हैं कि यहाँ इसका इलाज नहीं है या नहीं हो पाएगा?
बोले कि टिम्बर बहुत बड़ा टिम्बर है कि इसके लिए एम्स में दिल्ली ले जाइए कि वहाँ पर इलाज हो जाएगा।
तो फिर हम लोग
पटना पटना एम्स में आपने दिखाया था?
जी, पटना एम्स में दिखाए हैं, बोलबे किए चार पाँच दिन जो है सो कि दौड़े हैं, वो भी वो भी रेफर कर दिए एन एम सी एच और पी एम सी एच और आई जी एम एस में, तीनों जगह लिख करके रेफर कर दिए कि ले जाइए वहाँ दिखाइए।
क्या बोले पटना एम्स में क्या बोले थे? नहीं, अस्थायी सॉल्यूशन नहीं बता रहा है लोग की क्या?
नहीं सर, पूरा एकदम आज हम डेढ़ महीना से बौख रहे हैं ये हॉस्पिटल में, कभी वो हॉस्पिटल में, खाली हॉस्पिटले हॉस्पिटले बौख रहे हैं, समझिए कि कहीं सही सुविधा नहीं मिल रहा है अभी तक।
अच्छा, समस्या क्या है? बच्चे को कुछ समस्या होती है, जैसे मान लीजिए ब्रेन ट्यूमर है तो वो तो पता चला होगा सीटी स्कैन में, बाकी क्या समस्या होती है?
हाँ, पहले जो है सो कि वही बुखार लगता था हल्का फुल्का, पहले शुरू में जो है कि खांसी सर्दी हुआ और कफ हुआ हल्का, सीना में घरघराहट टाइप के हुआ, तो उसी का इलाज चलते चलते फिर ज़्यादा सीरियस होने लगा। अचानक जो है सो कि जब बुखार 103 डिग्री हो जाता था तो वही गोड़ हाथ खींचने लगता था, टानने लगता था, तो हम लोग घबरा जाते थे कि क्या हो गया। तो फिर वही जो है सो कि वहाँ पर इसे रेफर कर दिए, यहाँ पर सी टी स्कैन किए तब पता चला कि ब्रेन ट्यूमर है।
अच्छा, पटना में अस्पताल के जो प्रशासन लोग हैं, डॉक्टर्स हैं, क्या कहते हैं? डॉक्टर्स के बोलने से क्या लगता है कि यहाँ इलाज है? आपने पता किया है पटना में इसका इलाज होता है?
अब हॉस्पिटले हॉस्पिटले तो जा रहे हैं सर, डॉक्टर लोग के पास कि इलाज होगा तो ज़रूर करेंगे। आई जी एम एस में भी गए तो वो भी बोले कि नहीं बहुत बड़ा टिम्बर है कि यहाँ सक्सेस नहीं होगा, कि आप दिल्ली एम्स ले जाइए। तो अब हमारे पास उतना पैसा नहीं है, हमारे पास जो भी था आज डेढ़ महीना से हॉस्पिटले हॉस्पिटले बउआ रहे हैं, तीन चार लाख रुपया समझिए कि लगा दिए इसको।
क्या करते हैं आप?
हम वही ठेला ठुली पर फल इधर उधर घुमा करके बेचते हैं।
फल बेचते हैं।
जी। अब आगे में है देखिए, अब सरकार से मेरी यही मांग है कि उसको अपने स्तर से बढ़िया से बढ़िया हॉस्पिटल में इलाज किया जाए।
देखिए, लगातार जब इलाज को लेकर बातें चलती है तो बिहार में कई अस्पताल हैं जो भारत के स्तर पर, चाहे वो एम्स हो, आईजीआईएमएस हो, कई अस्पताल हैं जिसमें अच्छी इलाजें होती हैं। लेकिन अब इनकी जो समस्याएँ हैं, सबसे बड़ी समस्या कि जल्द एडमिट नहीं किया जाता है और रेफ़र कर दिया जाता है एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल में। अब दूसरी कड़ी में हम आपको बच्चे की तस्वीर और बच्चे की माँ का जो वीडियो है, क्या समस्याएँ हैं, वो दिखाते हैं। देखिए, तो देखा किस तरीके से बच्चे की माँ भी बता रही हैं और इन लोगों का यही कहना है कि अस्पताल में जब एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल में रेफ़र किया जाता है, उस समय कहीं भी एक जगह एडमिट करके अस्थाई व्यवस्था दी जाए और अस्थाई रूप से उसका इलाज हो, ताकि आगे का पता चल पाए कि क्या स्थिति है, पटना में ऑपरेशन हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, ये तमाम बातें हैं। लेकिन अब इनका तो जो इनका जो मानना है, इन्होंने जो अपनी बातें रखी हैं हमने आपकी सुनाई, लेकिन अब आप इस मामले को लेकर कैसे देखते हैं, क्योंकि बिहार में अस्पतालों की स्थिति लगातार निकल कर सामने आती है। ऐसे में एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल रेफ़र करना ये कोई नई बात नहीं है, ये बिहार को लेकर पुरानी बातें हैं। बहुत ऐसे पेशेंट्स होते हैं, लेकिन आपने बच्चे की तस्वीरें देखी हैं, एक छोटा सा बच्चा है, ब्रेन ट्यूमर है और उसके इलाज को लेकर ये लगातार, चाहे वो पटना का आईजीआईएमएस हो, एम्स हो या पीएमसीएच हो, हर जगह घूम रहे हैं, लेकिन अस्थायी रूप से इन्हें पता नहीं चल पा रहा है कि कहाँ इलाज हो पाएगा।
मत कहिए।
हाँ, मतलब कि अभी तक कोई स्वास्थ्य मंत्रालय के यहाँ से कोई हॉस्पिटल आप लोगों को ले नहीं रहा है।
कुछ नहीं कुछ नहीं। सब जगह भेजे हैं हालाँकि।
हम्म।
लेते तो यहाँ से वहाँ वहाँ से वहाँ वहाँ से वहाँ जानते कि बच्चा है ऐसे करना चाहिए।
उ हमनी सबके त पीड़ा में पड़ल है का बताए का
मतलब स्थानीय विधायक मंत्री कोई कुछ मदद नहीं कर रहा है लोग, है ना?
कुछ ना कुछ ना सुन लवा।
खाली बिना मतलब का है ना कर रहा है लोग।
हाँ।
गरीब के सहायता कैसे होखई।
नहीं नहीं, हम आ, अपने नेता आदरणीय चिराग पासवान जी को सब कुछ बताए हैं इसके बारे में आज।
हम्म।
संभवतः उम्मीद है कि कल वो आएँगे, आप लोगों से मुलाकात करेंगे। उम्मीद है कि वो कल आएँगे आप लोगों से मुलाकात करने के लिए। उस हाँ हम देख रहे हैं, अरे बच्चा ये मेरा ही बच्चा है, हम कभी नहीं
बच्चा पूरा सीरियस हो गया है।
इसको सख्त इलाज का ज़रूरी था।
सोचते कि ये बच्चा आपका है, ये मेरा बच्चा है, हम ये जान रहे हैं।
हाँ हाँ सही बात है। इसको अभी सख्त इलाज का ज़रूरी था।
हम भी कहीं ना कहीं इस उम्र से गुजरे हैं, सभी लोग हम लोग गुजरे हैं इस उम्र से, तो कहीं ना कहीं ये बच्चा हमारा है, हम भी इस उम्र में थे।
है ये है ये
अपने बच्चा से बच्चा दोसर से बच्चा हो जाए।
हाँ हाँ, तो हम इस हम संभवतः मदद जहाँ तक होगा अपने पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास की ओर से मदद करेंगे आप लोगों को, ठीक है ना?
ठीक है सर।
ब्रेन ट्यूमर।
कहाँ कहाँ अस्पताल में दिखाई हैं अभी?
पहले देखा है हाजीपुर।
हम्म।
हाजीपुर रेफर कर दिया तो चाइल्ड हॉस्पिटल में भर्ती किए आईसीयू में पाँच छः दिन। वहाँ से रेफर किए तो एम्स में ले गए। एम्स में नहीं भर्ती लिए तो पीएमसीएच में ले गए। पीएमसीएच में नहीं लिए तो आज आई जी एस एम एस में ले गए।
तो वहाँ भर्ती हुआ है बच्चा?
नहीं हुआ है आज तो फिर के हम लोग आ गए।
क्या बोले?
बोल रहे थे कि कल भर्ती होंगे तब अभी खून जाँच किए हैं अभी। कल करेंगे तब ना।
क्या दिन गई हैं आईजीएमएस में?
दो तीन दिन गए।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।